हेलो फ्रेंस कुड़ मॉर्निंग कैसे हूँ बढ़िया मैं बढ़िया सो फ्रेंस सारा काम हो गया है तो आज मेरे वहवान जी का मैं इशनान कर रवा रही थी सोचा किया ना आप लोगों के साथ शेयर का दूप तो देख सकते हो गनपती बपा भी है और गुद्दा जी भी है और लच्पी माता जी भी है और इदर श्रीकिशन जी है गुनानिक देव जी है तो सभी को जहां मैं प्रात में रखकर इशनान कराकर दूप में रखूंगी कुछ टाइम के लिए और मंदर की क्लीनिंग कर रही हूँ और सभी बस्तर बगएरा जो है वो दोप कर वाश करकर फिर से हम लगाएंगे मिन्ज मंदर को क्लीन कर रही हूँ तो चलिए फिर दखाती हूँ आपको तो आप बताएं आपको जे मेरे बगवान कैसे लगे आप सभी के बगवान है तो मैं इनको इशनान करवा दूप फिर दखाती हूँ आपको मंदर क्लीन करकर सो फ्रेम्स मंदर जहां से मैंने क्लीन कर दिया है और वस्तर भी मैंने वाश कर दिया है आपको दिखाती हूं तो जे है जो कपड़ा विशाया होता है वो वला इनमें गुटकस साहिव रखे होते है इन सभी में तो जे इदर रखे है और शिर्केशन जी का भी आपको दिखाती हूं तो जे रहा शिर्केशन जी का और बुगवान को उदर रखे है कुछ टाइम के लिए तो चलिए फिर दिखाती हूं मैं मंदर से जाकर आपको जब अस्तर सूगे तो फिर दिखाती हूं आपको तो फाइनली फैंस देख सकते हूं मंदर बिल्कुल नीट और क्लीन मैंने कर दिया है और बगवान भी अपनी जगा पर ग्राजमन हो गए है में जेन को भी रख दिया गया है और जे भी वाश किये थे तो सभी कुछ क्लीन करके रखा है तो मंदर की क्लीनिंग भी जुरूरी ह है तो जितना होपाता है उतना कर देते हैं अपनी तर्श से तो चलिए आप भी दर्शन कर लीजिए बगवान के आपको क्लीनिंग कैसी लगी प्लीज आप लोग जुरूर बताएं जदी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जुरूर करें तो मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई फ्रेंस टेक क्यार कर दो कर दो झाल झाल